हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आपका Star Kitchen में। और आज हम लेकर के आए हैं लौकी का बहुत ही टेस्टी रायता। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। तो हमने ले ली है एक लौकी, एकदम ताज़ी फ्रेश लौकी ली है। देखिए, तो इसको हम जो छिलका होता है ऊपर का उसको हटा लेंगे। लौकी को हमें अच्छे से छील लेना है। इसको हमने पहले से ही वॉश कर लिया था। अब हम लेंगे एक कद्दूकस और इसको कर लेंगे कद्दूकस इस तरीके से। आप चाहें तो इसके बड़े बड़े पीसेस करके भी इस्तेमाल कर सकते हैं और इस तरीके से भी कर सकते हैं। इस तरीके से बहुत ही टेस्टी लगता है। तो हम इसको करेंगे कद्दूकस। देखिए, अच्छे से हमने कद्दूकस कर लिया है। अब हम इसको वॉश कर लेंगे साफ पानी में अच्छे से। वॉश करने के बाद इसको रखेंगे हम चार से पाँच मिनट के लिए पकने के लिए, क्योंकि बहुत कद्दूकस करके बहुत जल्दी उबल जाती है, इसलिए ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। चार से पाँच मिनट कम ही समय लगेगा और ये तैयार हो जाएगी। अब हमने लिया है दही, इसको हमने घर पर ही तैयार किया था जमा के। तो इसको हमने एक कटोरी लगभग दही लिया है। इसको हम अच्छे से फेंट लेंगे। पहले हमें पानी इसमें ऐड नहीं करना है, फेंट फेंटना है ऐसे ही, नहीं तो इसमें ऐसे ही लम्स से रह जाते हैं। अच्छे से पहले बिना पानी के ही हमें फेंटना है। इसके बाद इसमें हम पानी ऐड करेंगे। गर्मियों का सीज़न चल रहा है और ऐसे में क्या है कि तरह तरह के रायते बनाए जाते हैं। इसी में एक लौकी का रायता होता है, बहुत ही हेल्दी भी रहता है। तो इस तरीके से बनाइए, टेस्टी लगता है। गर्मियों में लगभग रोज़ ही खाते हैं रायता, दही कुछ ना कुछ बना के ज़रूर खाते हैं। तो इस तरीके से आप बना लीजिए। हमने थोड़ा सा पानी ऐड कर लिया है इस तरीके से, देखिए थोड़ा सा पतला कर लिया है। अब डाला है एक चम्मच रायता मसाला। अब डालेंगे एक चम्मच जीरा, भुना हुआ जीरा पाउडर है ये। अगर आपके पास कुछ नहीं है तो सिर्फ आप नमक और जीरा पाउडर डाल लीजिए, बहुत ही टेस्टी रायता बनके तैयार हो जाता है। काला नमक टेस्ट के अनुसार डालेंगे इसमें। तो हमने सफ़ेद नमक का इस्तेमाल नहीं किया है, काला नमक ही इस्तेमाल किया है। और बस अच्छे से इन सारी चीज़ों को मिक्स करेंगे। इसको हमने थोड़ा सा ही पतला ही रखा है क्योंकि इसमें हमें लौकी को ऐड करना है तो थोड़ा सा थिक हो जाएगा। ज़्यादा हम इसको पतला नहीं करना है, ना ही ज़्यादा गाढ़ा करना है। तो अब हमने लिया है पुदीना, हरी मिर्ची और धनिया। इन सबको हमें पीस लेना है। देखिए अच्छे से हमने बारीक पीस लिया है इनको। अब इसमें हम ऐड कर देंगे। बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है पुदीने के साथ और हेल्दी भी होता है। तो हमने इसमें पुदीना ऐड कर लिया है और सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और देखिए इधर हमारी लौकी भी अच्छे से उबल चुकी है। लगभग चार से पाँच ही मिनट कम ही समय हुआ है और अच्छे से लौकी उबल चुकी है, क्योंकि कद्दूकस करने के उबालने पर ये बहुत जल्दी सॉफ्ट हो जाती है। देखिए अच्छे से हमने इसको चेक कर लिया है, अच्छे से एकदम सॉफ्ट हो चुकी है। देखिए अच्छे से पक चुकी है। इसको हम निकाल लेंगे एक किसी छन्नी में और बढ़िया से इसका पानी निकाल लेना है, बिल्कुल निचोड़ लेना है अच्छे से। और देखिए निचोड़ लिया है तो इसमें हम ऐड कर देंगे लौकी को रायते के साथ।
तो हमने सारी लौकी को ऐड कर लिया है और अच्छे से मिक्स कर देंगे। आप चाहें तो इसमें कद्दू का भी, चुकंदर का भी, किसी का भी आप बनाइए, बहुत ही हेल्दी रायता होता है। तो इस तरीके से आप लौकी का भी झटपट बना सकते हैं। इस तरीके से बनाइए, आपको पूड़ी, पराठा, रोटी किसी के साथ भी खाइए, बहुत ही टेस्टी लगता है। तो सारी चीज़ों को अच्छे से हमने मिक्स कर दिया है और देखिए बढ़िया से बन के तैयार हो चुका है। तो अब हम लगाएंगे इसमें तड़का। तो हमने जीरा और ली है हींग थोड़ी सी और ऑयल, अच्छे से हमने इसमें तड़का लगा लेंगे। तड़के से और डबल स्वाद इसका बढ़ जाएगा। देखिए अच्छे से हमारा रायता बनके तैयार हो चुका है। देखिए बहुत ही टेस्टी एकदम झटपट बन के तैयार होने वाला। पसंद आए तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए, नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए। बाय बाय, मिलते हैं अगली बार अगली कुछ नया कुछ अनोखा।